हलो एवरिवन कैसे हैं आप सब आई होप से कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और आप सब अपने बोड इग्जामिनेशन के प्रिपरेशन भी ऐस वेल फंटस्टिक तरीके से कहर रहे होंगे मेरे प्यारे बच्चों आज का जो हमारा लेक्चर निमबर 80 है वह ऐस विजुल डिसकेशन के ओपर यह है जहाँ पर हम अपना थेओरेटिकल नौलेज गेन करेंगे रेलेटिंग टू अकांटिंग फॉर शेयर कैपिटल आज का जो बेटा हमारा चर्चा है वह स्टार्ट होगा डिफरेंस बिट्विन रिजर्व कैपिटल हैंड कैपिटल रिजर्व से औ और आगे जो जो टॉपिक्स हैंगे अब उनको क्लियर करते चले जाएंगे तो विदाउट इनी डिले बेटा स्टार्ट करते हैं अपना आज का लेक्च्चर आज का जो हमारा पॉइंट है जो स्टार्ट हो रहा है वह है सेवन पॉइंट जो के डिफरेंस बिट्विन रिजर्व कैपिटल एंड कैपिटल डिजर्व बेटा बोट एक्जाम में यहां से कोशन आने के चांसे हैं वह एमसी क्यूभी आपसे पूछ सकता है इसलिए आप को रिजर्व कैपिटल एंड कैपिटल डिफरेंस बता होना चाहिए ठीक है बात करो रिजर्व कैपिटल की तो इसका मतलब बहुत ही असान है रिजर्व कैपिटल का मतलब होता है बिटा शेयर कैपिटल का वो हिस्सा वो पार्ट जो अभी तक कंपनी ने कॉल्ड ही नहीं क उपर उसको ही हम बोलते हैं इस बात को समझाने के लिए एक एक ग्जामपल दिया है कि जैसे ABC लिमिटेड एक कंपनी है उन्होंने इसू करें 1000 शेर यानि 1000 शेर इसू करें और हर एक शेर की ओरिजनल प्राइस यानि फेस वेल्यू पार वेल्यू नॉमिनल वेल्यू जो है हर वह है 10 इच है ना तो टेक्निकली देखा जाए तो कंपनी के पास जो टोटल पैसा आएगा जनता से यानि जो शेर कैपिटल आएगी टोटल वह आएगी 1000 शेर पे 10 रुपे है ना ओरिजनल तो इतना ही है हर सेर का प्राइस 10 रुपे तो इतना आना चाहिए यानि 10,000 उन्होंने डिसाइड किया कि हम हर सेर पे 10 रुपे ना मांगकर 8 ही रुपे मांगेंगे तो कंपनी ने 1000 रुपे कितने रुपे मांगे 8 रुपे तो कितने रुपे आए बताओ कंपनी के पास सेर कैपिटल के 8,000 जबकि आ कितने सकते थे 10,000 तो सेर कैपिटल यानि सेर का जो रुपे 10 रुपे ना मांगकर सिर्फ 8 रुपे मांगेंगे 2 रुपे कभी future में जब जोनत पड़ेगी तब मांगेंगे तो क्योंकि company ने share capital मंगवानी थी 10,000 रुपे की बट मंगवाई सिर्फ कितने 8 रुपे से यानि 8,000 रुपे से company ने बताओ अभी तक कितने रुपे नहीं मंगवाई हर सेयर और हर सिर्फ अभी 2 रुपे कम्पनी ंय कॉल नहीं करें थीक है ने अभी तक कॉल्ड ही नहीं करें अभी तक मंगाई ही नहीं तो उसी को ही हम क्या कहते हैं रिजर्व क्यापिटल ठीक है बोलो कि आपको बात समझ में आ गई तो आपको क्लियर हो गया होगा बात करें बेटा क्यापिटल डिजर्व का मतलब होता है यह एक तरीके का ऐसा प्रॉफिट होता है बेटा जो अराइज होता है कैपिटल नेचर आइटम से लाइक बेटा जैसे के कंपणी ने अपने बिजनस के फिक्स एसेट्स लाइक लैंड बिलिंग फंडिशर विकल्स वगयरा को बेचा और वहां से क्या कमा आया profit कमाया ठीक है ना जैको profit कमाया जाता है धंदा करके यानि goods करीद के और goods बेचके गुट्स करीदो बेचो service करीदो service बेचो यहां से profit कमाया जाता है आप profit कहां से कमा रहे हो अपने fix asset को बेचके तो fix asset को बेचना ना business का धंदा नहीं होता वह main core activity भी नहीं होता वह operating activity का पार्ट है तो अगर बिजनस अपने fix asset को बेचती है तो वह धंदा नहीं है बिजनस का बट स्टिल इस पार्ट ऑफ बिजनस यानि operating activity तो नहीं है बट नौन ऑपरेटिंग अक्टिविटी के अंदर से consider किया जाता है तो अगर fix asset को बेचके कोई profit कमाया जा रहा है तो उस profit को कहा डाला जाता है capital reserve में बेटा आप जब इस शेयर चाप्टर में जब आगे proceed करेंगे धिरे धिरे जब आगे आप चलते चले जाएंगे इस topics में तो आपको मेरे बच्चे यहां पर समझ में आएगा कि एक concept आएगा आगे share for future तो वहाँ पर आप देखेंगे कि जब कोई shareholder ना कोई public जब हमारी company के जब share subscribe करती है तो वो shareholder कहला ही जाती है तो shareholder का ना यह दाइत वो बनता है कि अगर वो company के share buy कर रहें तो उन्हें in return company को सारा amount देना है चाहे company वो amount कैसे भी मांगे टुकडो टुकडो में मांगे दीरे-दीरे करके या एक साथ मांगे वो देना है बट अगर मानलो shareholder company को आगे जाकर कुछ पैसा देता है बट कुछ पैसे देने से मना करता है तो company के पास यह exclusive right होता है यानि उस shareholder के share cancel करे जा सकता है तो ऐसे में ना बेटा क्या होता है कि जो उस given shareholder ने जिसने भी मानलो company को सारा पैसा नहीं भेजा तो company के पास right होता है कि जितना पैसा उसने भेज दिया company वो जबत कर ले यानि retain कर ले और बाकि उनके share cancel कर ले यानि उनको ownership से बेदखल कर द और जितना भी पैसा उन shareholder ने दिया वो पैसा company का profit हो जाता है तो वह profit भी कहां जाता है बेटा capital में जाता है हम यह बात आगे पड़ेंगे ठीक है फिर एक point हो सकता है कि मानलो अगर आप किसी का business ही आप खरीद रहे हो उस business के assets उस business के liabilities आप सब purchase कर रहे हो तो ऐसे में मेर डालते है capitalism में यानि जो ऐसे profits होते हैं जो मेन कूर activity से रिलेट नहीं होते हैं वह business का मेन धंदा नहीं होता वैट स्टिल वह profit आराईज हो रहे हैं और वह बहुत बोलते हैं कि recurring basis पे नहीं होते हैं non recurring basis पे होते हैं कभी-कभी होते हैं तो ऐसे profit को हम उठाकर कहां डाल देते capital बोलते हैं यह capital नेचर आइटम से profit हुए हैं तो इन्हें capital में डालते हैं I think so कि आपको समझ में आ गया होगा ठीक है इस capital में से बिटा हम अपने preference share और equity share holder को dividend नहीं दे सकते नहीं दे सकते तो वह लिखा है dividend paid to preference or equity is not from that reserve ठीक है न तो याद रखना capital reserve जो होता है यह एक टाइप का profit होता है जो capital नेचर आइटम से create होता है like fix asset बेंच के जो profit arise हो जाए वह capitalism में चला जाता है आप share को cancel कर दो forfeit कर दो तो उस time अगर company कुछ पैसे जब्त कर लेती है ठीक है retain कर लेती है तो वह भी company का फाइदा हो जाता है तो उसको भी share for feature में डाला जाता है और अगर company किसी दूसरे का business acquire कर रही है खरीद रही है उसमें भी अगर benefit हो रहा है तो वह भी capitalism में जा रहा है और यह सारे के सारे profits ने बिटा अपने preference और equity shareholder को dividend देने के काम नहीं आती क्यों dividend जो दिया जाता है न वो महनत से जो आपने धंदा किया operating activity से जो आप profit कमाते हो उस profit से वेटा हम अपने preference और equity shareholder को क्या देते है तो यह basic difference है जो आपको समझ में आ चाहिए और आपको समझ में आ चुका होगा तो देखो ना दोनों के नाम एक जैसे मिलते जुलते से लगते हैं बड़ दोनों का मतलब बिलकुल आलग होता है समझ में आ गई बात हाँ next point है हमारा classification of share capital अब आपको पता है बटा कि जब एक company अपने shares को यानि अपनी ownership के तुकड़ों को यानि units को बोलते ना कि जनता के बीच में अगर इसू करती है तो उसको share का नाम दिया जाता है तो जब हम ना जनता को public को share इसू करते हैं तो in exchange company को क्या मिलता है money received होता है उस money को क्या बोला जाता है share capital क्या बोला जाता है share capital ठीक है क्योंकि जनता ना अब आपके share में पैसा लगा रही है तो जनता भी company के अंदर क्या बन जाती है owner तो ऐसे में उसको share capital बोला जाते है अ share capital के बेटा कुछ classification होते हैं कुछ types होते हैं जैसे share capital के अंदर सबसे पहले आता है authorized share capital यह मैंने आप से पहले भी बेटा discuss कर लिया था यह एक maximum amount of share capital होती है जो company जनता के बीच में issue कर सकती है और फिर बदले में उतना amount receive कर सकती है maximum limit होती है ठीक है तो यहां लिखा हुआ है कि it is a maximum amount of capital stated in memorandum of association है memorandum of association में लिखा रहता है कि company जनता के बीच में public के बीच में कितने रूपे के share issue maximum कर सकती है ठीक है which company can call from the public जिसे public से क्या किया जा सकता है for example company ने 10,000 share memorandum of association में stated कर रहे थे कि इतने share हम maximum जनता के बीच में issue कर सकते है हर share हमारा कितने रूपे का होगा 10 रूपे का तो यह 10 रूपे का जो हर एक share हर एक share कितने रूपे का है 10 रूपे का 100 रूपे का भी हो सकता है 50 रूपे का भी और अभी example में मैंने कितने का ले लिए 10 रूपे का तो यह बोलते हैं न, authorized share capital होता है, इसको क्या बोलते है, authorized, इतना maximum आप जनता से मंगा सकते हो, तो यह capping होती है, अगर यह capping ना करी जाए न, तो company अपनी मर्जी से जितना मनमाना पैसा हो, जनता से मंगा सकती हो, और फिर ऐसा हो सकता है, कि company को जो board of directors हो, या जो company के management हो, वो जनता का पैसा ज्यादा लगा हो, तो ऐसे में मेरे बच्चे, seriousness company के अंदर कम हो सकती है, इसलिए इस चीज़ से बचने के लिए, यहाँ परना capital में capping करी गई है, जिसको authorized share capital बोले जाता है, कि इस से ज्यादा आप जनता से पैसा raise, इस amount से ज्यादा आप जनता से पैसा raise न तो अगर मान लो, company को maximum share issue करने के, let me suppose 10,000 के अगर limit दी गई है, तो इसी limit में रहकर company क्या कर सकती है, share को issue कर सकती है, तो it is the part of authorized share capital, ठीक है, issued share capital क्या होता है, यह part होता है, authorized share capital का, which company can issue to the public, जीने issue किया जाता है, public के बीच में, example, जैसे company ने, देखो company को limited 10,000 share की, कि इतने share जनता के बीच में issue कर सकते हैं, पर company को लगा कि इतने share issue करने के needy नहीं है, हम सिव 8,000 share issue करेंगे, तो 8,000 share issue करें, original price कितनी है, share के वही 10 रुपे, तो 8,000 into 10, कितना होगा, 80,000, तो मेरे बच्चे कहने का मत्तब क्या है, कि हमार आफने share issue भी कर दिए, तो अब आता है main जो point होता है, वो होता है, कि जनता आपके share कितने subscribe कर रही है, तो next point है subscribe, share capital, तो subscribe share capital का मतलब क्या होता है, कि जो share company ने market में issue किये, जनता ने उसे कितना subscribe किया, उसको ही subscribe share capital, बोलते है, तो यहां लिखा है, it is a part of issue shared capital, subscribe share capital क्योथा होत का विचिस ताइम니다 वेंस सब्सक्राईद बैडाब्लिक जो कि कौण सस्ट्राइब करते हैं public जनता ने कितने संस्क्राइब करें 7000 सेज्टप्सक्राइब करें सेवंपल्द भाद्ध सब्सक्राइब कर रही है staat कि तो यहां पर भी 10 each ही होगा क्योंकि सेयर का जो एक बार face value decide होता है तो continue फिर वही चलता रहता है तो 7000 सेयर का face value कितना है 10 each तो जनता ने कितने रूपे की capital सब्सक्राइब करी है 70,000 तो 70,000 रूपीस का क्या होगा है subscribe share capital अब आप यहां पर देखो company की maximum limit कितने रूपे की capital issue करने की थी 1 lakh की पर company ने share issue कितने करे जनता के बीच में कितने रूपे के share issue करे 80,000 तो इसे बोल दिया issue share capital पर जनता ने subscribe कितने करे 70,000 share के रूपे जो shares है वो subscribe करे तो इसको बोल दिया subscribe share capital ठीक है अगर बात करी जाए बेटा subscribe share capital के तो subscribe share capital में once again दो parts में subscribe share capital divide होती है एक होता है subscribe and fully paid up और एक होता है subscribe but not fully paid up देखो subscribe and fully paid up बेटा वहां पर कहला आये जाता है जहां पर बेटा जनता ने जितने share पप्लिक ने जितने share subscribe करे ना उतने ही share पे सारा पैसा उन्होंने company को भीज भ देती है that is not a subscribe कि जनता ने share subscribe करे and fully paid up के साथ उन्होंने सारा का सारा पैसा company को दे भी दिया but subscribe but not fully paid up बेटा वहां अपलाई होता है जहां जनता share subscribe तो करती है पर उन share के ऊपर सारा का सारा amount company को भेजती नहीं है चाहे उसके पीछी reason कुछ भी हो चाहे company नहीं क्यों ना अभी कम call किया हो जैसे अभी अपने reserve capital में देखा था हर एक share 10 रुपे का था बट company ने कितना रुपे मांगे सिर्फ 8 तो 2 रुपे नहीं मांगे तो वो reserve capital बना तो जैसे अगर company नहीं 10 रुपे के बतले अगर 8 रुपे मांगे तो 2 रुपे अभी नहीं मांगे share पे तो जनता ने बेजे भी नहीं होंगे तो उसका मतलब है subscribe बट not fully fed up कि जनता ने subscribe बट अभी तक सारे पैसे बेजे नहीं या मान लो जनता के बीच में से ही कोई share holder है ना public के बीच में से ही कोई share holder ऐसा निकल आए जो company को आगे जाकर पैसा ना दे आगे हम पढ़ेंगे call in area तो वहाँ पर ह पीच में अगर कोई ऐसा share holder है जो company को सारा पैसा नहीं भीज रहा है तो उस सिनारियो में भी subscribe बट not fully fed up हो जाएगा तो company कम मांग रही है या share holder ही सारा amount नहीं भीज रहा है call in area कर रहे है तो उस सिनारियो में subscribe बट not fully fed up हो जाता है बोलो क्या आपको बात समझ में आई तो य फिर होता है issue कि उस maximum limit में रहकर company कितने share issue कर रही है और issue करने के बाद आता है subscribe share capital की जनता कितने share subscribe कर रही है और अगर जनता subscribe कर रही है तो कैसे कर रही है क्या subscribe and fully paid up कर रही है कि सारा पैसा share subscribe करने पे जनता ने भीजा है अगर हाँ तो subscribe and fully paid up और अगर नहीं कि सारी share subscribe तो कर पैसा ना भीज रहो तो उसको लिखा जाता है सब्सक्राइड बट नौट फोली पेड़ अप के अंदर बोलो बात समझ में आगी इसके बाद बेटा हमारे ने एक दो कंसेप्ट रहते हैं छोटे-छोटे से वह हैं कॉल्डब कैपिटल का मतलब होता है कि सेयर का वो हिस्सा ज हर एक सेयर 10 रुपे का है और रिजर प्राइस कितनी है 10 बट कंपनी ने 10 रुपे के बदले अभी सिर्फ कितने रुपे मांगे 8 तो मुझे एक बाद बताओ 8 रुपे मांगे ना तो इसी 8 रुपे को कहते हैं कॉल्डब के कंपनी ने कॉल्डब कितना किया कॉल्डब कितना तो समझ में आ गया जितना टोटल अमांट कंपनी को रिसीव हो चुक है और और समझ में आगी का मतलब होता है कि युद्ध कि आट रुपे कॉल किया जैसी उसे नंबर और से मंटिप्लाय कराते हैं तो कॉल्डप कैपिटल निकल कराती है सर जो दो रुपे अभी तक नहीं मंगाए दस में से आट मंगा दिये दो नहीं मंगाए तो उसे अनकॉल्ड कैपिटल कहते हैं अनकॉल्ड कैपिटल बोलो या रिजर्व कैपिटल बोलो अभी पढ़ाया था मैंने आपको ठीक है तो उसे इस तरीके से परनाउंस करते हैं बो को कहते हैं paid up capital कि company ने कितना call किया called up capital जनता ने response में कितना भेजा that is known as paid up capital ठीक है बुलो कि आपको बात समझ में आई हाँ ठीक है तो यहां लिखा भाभी यह देखो call capital में कि it is the amount of capital that the company has called for payment from shareholder जितना company call करे shareholder को कि भाई इतना amount आप भेजो तो उसी को called up capital भी का जाता है paid up capital को क्या बोले जाता है it is the total amount of capital that company has received from its shareholder shareholder से जितना बैसा received होता है उसी को ही हम paid up capital भी बोलता है बोलो बात समझ में आ गई तो यह साहब concept आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा अगर कोई confusion रही हो वैसे तो नहीं होनी चाहिए बढ़ अगर है तो जब मैं इस वीडियो को upload करूँ तो इसके comment section में आप अपना doubt पूच सकते हैं ना everyone बेटा जो हमारा next point है वो है issue of share यहाँ पर बेटा हमने देखना है कि कि किस तरीके से company share issue करती है और जनता किस तरीके से share subscribe कर सकती है तो बेटा देखो जब company सबसे पहले share issue करती है तो वह करती है with the help of prospectus prospectus में बेटा ना एक तरीके से application किया जाता है जनता के पीच में प्रातना की जाती है कि आप अपना पैसा company में क्या कर सकते हैं invest कर सकते हैं ठीक है एक request करी जाती है application करी जाती है with the help of prospectus पब्लिक क्या करती है बेटा इन रिटरन जो जो company के share में पैसा invest करना चाहती है वह public वह जनता अपना application में deposit कर देती है company के designated bank में जो भी company का bank account होता है उसमें share का पैसा send कर देती है यानि भेज देती है बट यह जो शेयर सब्सक्राइब करने का जो time frame होता है यह specific period तक ही होता है ऐसा नहीं होता कि आपकी मर्जी आ रही तो आप एक साल तक दो साल तक company के share क्या कर रहे हो subscribe कर रहे हो नहीं एक time दिया जाता है उस time frame के अंदर ही आपको company के share subscribe करने होते है और application का पैसा भीजना होता है तो subscription will be allowed at the end of the specified period जब तक specified period खतम नहीं हो जाता तब तक आपको subscription share subscribe करने का आपको अधिकार है किनको जनता को फिर जनता बेटा share subscribe करती है तो तीन तरीके से कर सकती है एक under subscription या तो company ने जितने share issue करे जनता ने उतने subscribe भी नहीं करे जैसे 10,000 share issue करे बड़ जनता ने 9,000 share subscribe करे इस scenario को कहते हैं under subscription की company में share subscribe हुए है public के द्वारा बट under subscription हुए है company ने 10,000 share issue करे थे पड़ जनता ने public ने सिफ 9,000 share ही subscribe करे जब under subscription होता है बेटा तो वहाँ पे हमें देखना होता है कि minimum subscription received हो रहा है कि नहीं हो रहा है देखो article of association में अगर लिखा है कि minimum subscription 80, 70, 85 यह होना चाहिए मतलब लिखा है company ने कि minimum subscription क्या होगा तब तो वही होगा बट अगर आपने article of association में mention नहीं करा है कि minimum subscription क्या होना चाहिए तो table F जो होता है company's act 2013 को वो apply होता है और table F में लिखा है कि अगर article of association में minimum subscription specify नहीं है तो फिर minimum subscription by default कितना हो जाता है 90% तो यहाँ पर यह देखना होता है कि minimum subscription 90% हुआ है कि नहीं हुआ है अगर article of association में नहीं लिखा है कि minimum subscription क्या होगा तो by default 90% होता है तो हमें check करना होता है 90% minimum subscribe हुआ है कि नहीं अगर answer है कि नहीं हुआ अगर answer है कि नहीं हुआ तो जितना भी company ने application money received किया है ना public से वो सारा का सारा पैसा whole share जितने जनता ने subscribe करें वो सब reject करने पड़ेंगे और सारा का सारा पैसा refund करना पड़ेगा जनता को इसमें बटा company का नुक्सार होता है ठीक है बट अगर मालो under subscription 90% तक हुआ है यानि minimum subscription टच हो गया है यानि minimum subscription जनता ने subscribe कर लिया answer है yes तो ऐसे में ना share a lot हो जाते है जनता को ठीक है उन share पर जितने पर जनता ने share subscribe करें मतलब company उनको share दे देती है फिर company को ना उनका पैसा refund करने के जोरत नहीं है तब वो एक normal issue मान लिया जाता है ठीक है बोलो बात समझ में आग को share जितने उन्होंने subscribe किया दे देंगे बट अगर नहीं हुआ है तो ऐसे में मेरे बच्चे हमें उनके share लोटाने पड़ेंगे उनका सारा पैसा वापेस करना पड़ेगा जिसमें company को नुकसान हो जाता है बेटा बोलो बात समझ में आ गई हाँ next है अगर fully subscribe हुआ है company ने let 10,000 से इसईयर करें जनता ने 10,000 सब्सक्राइब करे टो जितने subscribe कर रहे है उतने ही से हम उने law कर लेंगे बात कतम बट अगर over subscribe हो जाए मैं क्यों क्यों से और कि company ने तो 10,000 से इसईयर इसईयर करें यह सिर्ट शैयर कर दियों तो उस सिनारियों में न देखो company के पास ने के सिर्फ दसी हजार सेयर है में भी कंपनी बहुत ज़्यादा पॉपलर होगी बेटा मार्केट में तो इसलिए जन्ता ने ज्यादा सेयर सब्सक्राइब कर लिए पर कंपनी के पास देने के लिए तो है कितने दस जार सेयर तो यहां पर ना मेरे बचे प्रोराटा बेसे सब्सक्राइब करें गीक दी उस प्रॉबलम को तीन तरीके से सॉल्व कर सकती है यह तो फुली एड़्जस्ट का मतलब होता हि कि जिन सेयर होल्डर्स ने दो अजार सेयर पर एक्सेस भेजा है तो यहां पर ना वे जाता है कि देखो हम सेखर तो 10.000 दे सकते हैं तो उतने पैसा आगे जब कभी पैसा मंगा देंगे आपसे हम आगे देखेंगे कि सेयर को न भी तरीके से मंगा सकते हैं एक लंसम और एक installment लंसम बें कि वादर सारा पैसा एक साथ आता है पर इस्टॉल्मेट में पैसा तुकड़ों में आता है उन तुकड़ों के नाम होते हैं हम आगे पढ़ेंगे जिसे application allotment, first call, second call ऐसे तुकडों के नाम होते हैं तो अगर मान लेजे कि application में जनता ने जादा share पे पैसे बेज दिये तो जितने जादा पे जैसे मेरा जो case था अभी उसमें 2000 share पे जनता ने जादा पैसे बेजे तो उतना ही पैसा हम बेटा फे जब आगे allotment इंडिया, first call मांगेंगे तो उतना ही पैसा हम आगे की calls में कम, उनसे call कर लेंगे तो कहने का मतलब है कि जितना access पैसा आया है उसे या तो हम adjust करेंगे या तो हम उसे reject कर देंगे reject का मतलब है जितना access share पे पैसा आया है, 2000 share पे एक्सेस पैसा आया होगा वो उनको वापिस कर दो घर बेज़ दो कह दो हम आपको सेयरी नहीं दे सकते घर बेज़ दो ठीक है फुली रिजयक्ट या कुछों को एक्जस्ट कर दो कुछों को बोल दो कि तुमने अगर एक्सेस भेजा है तो हम तुम्हारा पैसा आगे की कॉल् का पैसा आगे दूसरों को दूसरों को बोला और कुछों को हम त्रीन सेज्स HR्यारियों जहां से हम over subscription की प्रॉब्लम को और सब्सक्राइब की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं यह हम सब आगे पढ़ेंगे बेटा बस आपको एक पॉइंट मुझे आपर ओवर्वियू दे दिया ठीक है नेक्स्ट पॉइंट है कि जब कंपनी अपने सेर इसू करती है और जनता सब्सक्राइब करकर कंपनी को पैसा भीजती है तो उसको बोलते हैं बेटा सेर कैपिटल तो सेर कैपिटल को बैलन सेट में सो कैसे किया जाता है तो सबसे पहले देखो बेटा हम कंपनी का नाम लिखते हैं फिर अगर आप लिखना चाहो तो आप लिख सकते हो सेड्यूल थर्ड पार्ट फ फॉर्मेट है वो कंपनी सेट 2013 में सेड्यूल थर्ड में दिया है और पार्ट वन के अंदर मेंचन कर रखा है तो आप चाहें तो यह लिख दो इसे लिखने से बोलते हैं कि एक इंप्रेशन क्रियेट होता है विटा समझ में आते हैं कि आप पढ़कर आरे लो ठीक है तो सेड्यूल थर्ड पार्ट पार्ट फर्स्ट ऑफ कंपनी सेट 2013 लिख सकते हो उसके बाद आपने लिखना है बैलेंस इड लिखे होगी वह यहां लिखेंगे और बगल में लिखेंग बेटा बैलनसेट ना होरिजनल फॉर्म में बनाई थी यानि capaz अर्सट आम ने सामने इस तरीक से बनाई थी ठीक है पर जब हम company की balance sheet बनाते हैं तो companies का अपना एक proper act है और इस act के अंदर mention किया है कि balance sheet कैसे बनानी है तो यहां पर हम balance sheet horizontal way में नहीं बनाते companies के अंदर हम companies के अंदर balance sheet vertical shape में बनाते हैं ठीक है vertical पहले हम लिखते हैं liabilities और फिर हम लिखते हैं अपने assets बात तो वही है बस horizontal way में ना बनाकर vertical form में हम यहां पर अपनी balance sheet बनाते हैं तो यहां पर जब balance sheet बनाते हैं तो format ऐसा होता है कि पहला column बनता है इसमें particular थोड़ा बड़ा column आप liabilities और assets के लिख रहे हैं तो कभी-कभी ना बिटा किसी liability के items में या assets के item में हमें explanation देना होता है ठीक है तो उस explanation को हम notes to accounts यानि note number में देते हैं तो वैसे आपके slaves में note number नहीं है सिर्फ एक ही का है जो notes to accounts आपको बनाना है share capital का बाकी और का नहीं बनाना है तो आपके slaves में सिर share capital का ही notes to account है आपको क्या करना होगा share capital को explain करना होगा अलग से तो वह कहां करा जाता है note number में ठीक है तो note number यहां वन लिखा जाता है और जब balance it खतम होती है तो notes to accounts बनाकर share capital को explain भी किया जाता है ठीक है तो यहां पर सबसे पहले बेटा देखो particular फिर note number और फिर आता है amount को column सबसे पहले वेटा roman number में हम लिखते है है first और यहां पर लिखते है equity and liabilities equity का मतलब होता है Talking यानि जो मालिकों का पैसा होता है उसको इक विटे बोला जाता है ठीक है इंटरनल वन्ट इंटरनल लाइबलिटी इस से बोलते हो एंड यहां पर लाइबलेटी का मतलब है एंड लाइबलेटी इसमें सबसे सबसे पहले कौंसी liability mention करते हैं पॉइंट number 1 में सबसे पहले हम करते हैं owner की liability यानि internal liability owner fund को mention करते है owner fund को यहाँ पर लिखा जाता है shareholder fund क्या लिखा जाता है shareholder fund और shareholder fund के ना दो parts होते हैं बेटा A और B जिसे लिखा जाते है share capital and reserve and surplus पर क्योंकि हमें share capital का explanation देना होता है तो note number में हम 1 डालते हैं और बस बेटा यहाँ पर आगर हमारी balance rate खतम हो जाती है हाले कि इसके बार non current liability, current liability आती है फिर assets के अंदर non current asset, current assets आते हैं बट अभी हमें वो स बनानी है किसके context में share capital के context में बनानी है तो हमें इतना part explain करना है ठीक है तो इसलिए जब हमने balance rate बनाई थी तो क्या लिख दिया था extract क्या लिख दिया था extract तो share capital के आगे हम लिख रहे हैं बिटा note number 1 और अपने notes to accounts को यानि जो note number 1 है वो किसका है share capital का उसको explain करेंगे यह आ everyone यहां notes to accounts मत बना देना क्यों यहां note number मत लिख देना दुबारा क्योंकि यह खुद notes to accounts है तो यहां note number थोड़ी लिख हो गए ठीक है note number हम कहां लिखते है balance sheet में और हम note number 1 यानि share capital को explain कर रहे हैं तो format particular and amount ठीक है अब यहां पर सबसे पहले हम mention करते है point number 1 में authorized share capital सबसे पहले maximum let me suppose it will be 10,000 let me suppose it will be 10,000 एक number के साथ मैंने समझाने की कोशिज करी है तो 10,000 इंटू add the rate उपेश 10 इच मालो सेयर का original price भी कितना है 10 तो 10 इच लिख दिया 10,000 इंटू 10 कितना हो गया 1,00,000 हो गया ठीक है इसके बाद आता है issued share capital का मतलब क्यों होता है कि company कितने share issued कर रही है माल लोग कि company के पास power share issue करने की तो 10,000 share के थी पर company ने अपने power के इस्तमाल करकर सिर्फ कितने share issue गरे 8,000 share तो 8,000 share into 10 इच हर एक share 10 रुपे का है तो face value के साथ लिखा जाता है 10 इच ठीक है तो यह आगया 80,000 अब एक बाद ध्यान रखना है विटा अगर company ने अगर let me suppose 10 में से फिर 8 मांगे तो यहां पर आगे लिख देंगे रुपीज 8 called up ठीक है रुपीज 8 called up, 7 रुपे मांगे तो फिर रुपीज 7 called up, अगर 9 रुपीज मांगे तो 9 called up, पर अगर सारे ही मांगे तो फिर लिखने की जुरत नहीं है ठीक है क्योंकि एक हर एक share कितने का है 10 का और company 10 ह मांग रही है तो फिर आगे लिखने के जुरत नहीं के रुपीज 10 called up, ठीक है, called up का मतलब क्यों होता है मंगा ना, तो जब हम share issue करते है तभी तो मंगाते है तो आप लिख भी सकते हो पर लिखने के जुरत नहीं है, आपको called up तभी लिखना है आगे कॉमा करके जब company 10 रु कर देना है क्योंकि यह सिर्फ presentation के तौर पे काम आते हैं यह amount आपका ना share capital में नहीं जाता है ठीक है, तो यह double line से close हो जाएगा, वैसी issue share भी double line से cross हो जाएगा, close हो जाएगा, third point में अगर हम आई, तो third point होता है main, जो क्यों होता है subscribe share capital, और मैंने अभी अभी बताया था, कि subscribe share capital के दो पार्ट होते हैं, एक है subscribe and fully paid up और एक है subscribe but not fully paid up, मालो जनता 8,000 share subscribe कर रही है और पूरे की पूरे 10 रुपे दे रही है जितना company ने मागा, तो that is known है subscribe and fully paid up, 8,000 into 10 करेंगे और 80,000 आ जाएगा, और आपका पता है यही 80,000 यही 80,000 फिर total में आ जाएगा, ठीक है, और यही 80,000 कहाँ चला जाएगा, फिर share capital में, क्योंकि जनता जितना subscribe करती है ना, वही amount share capital में जाता है, ठीक है, पर कभी-कभी ऐसा हो सकता है, कि जनता सारे share आपके, बोलते ना, सारी, सारा पैसा आपको ना बेजे, subscribe and fully paid up ना हो, तो ऐसे में फिर बेटा, दूसरा condition हो सकता है subscribe but not fully paid up, इसले मैंने all लगा दिया, या तो subscribe button fully paid up होगा, या तो होगा subscribe but not fully paid up, चलो अगर subscribe but not fully paid up है, तो let me suppose कि जनता को 8,000 share पे 10 रुपे बेजना चाहिए था, let me suppose, क्योंकि इसूडी कितने करे गए थे share, 8,000 share, तो 8,000 share जनता ने subscribe करे, और 10 रुपे इने भीजने चाहिए यानि 8,000 रुपे बेजने चाहिए थे, मानते हैं कि जनता में से कोई share holder, यानि कोई public में से कोई share holder ऐसा था, जिसके पास 100 share थे company के और उसने company को 3 रुपे नहीं बेजे, let me suppose, 10 रुपे बेजने थे, उसने 7 रुपे बेजे, let me suppose, 3 रुपे नहीं बेजे, तो 100 into 3, 300 रुपे, share for feature ना आपका एक numerical concept है, जहां पर company share cancel करती है, जब कोई share holder करता है, पैसे देने से मना करता है, तो आगे जाकर company उसके share cancel कर देती है, और share cancel करने से फिर company को कभी-कभी फाइदा होता है, जिस फाइदे का नाम हम share for feature रखते हैं, तो वो फाइदा भी ना हम बेटा यहां पर क् ने add, बट अभी के लिए कुछ है नहीं, तो मैंने dash कर दिया, ठीक है, अब अगर मैं 80,000 में से 300 less करता हूं, तो बताइए कितना आता है, 79,700, आना कितना था, issue कितना करा था company ने, 80,000 share का capital है, वो issue किया था, पर जनता ने बेजा कितना 79,700, तो it means कि जनता ने subscribe तो करे, share पर company को पूरा पैसा नहीं विजा, क्योंकि 300 रोपे company के पास आई ही नहीं, है ना, कॉली ने रेर कर दिया किसी ने, किसी share order ने, पैसे देने से मता कर दिया होगा, तो ऐसे में सारा पैसा company के पास नहीं आया, तब उस scenario में 79,700, ट्रांसफर हो जाएगा कहा, share capital में, तब share capital में क और अगर जनता ने सारा share subscribe नहीं करा है, मतलब fully paid up नहीं करा है, सारी share, तो ऐसे scenario में subscriber not fully paid up होगा, और एक example के तहत मैंने बतानी की कोशिश करी, कि 79,700, 7 इंडेट company के पास आया, इसी पैसे को कहा बेज दिया जाएगा, transfer to share capital कर दिया जाएगा, तो इस तरीक से ना, बेटा, बनाते हैं, आपको दियान रखना है, बोलो, कि आप इतनी बाद दियान रख सकते हैं, बैलेंसेड बनाएंगे, उसके बाद share capital का notes, पहले authorized share capital दिखाएंगे, फिर इसूट share capital दिखाएंगे, फिर subscribe share capital दिखाएंगे, question में judge करना पड़ेगा, क्या जनता ने सारा पैसा बेज balance sheet बनाऊंगा, तो वहाँ परना, आपको बहुत अच्छे से balance sheet समझ में आ जाएगी, बट मैंने format समझा रहा था, तो मैंने format आपको समझा दिया, बुलो, clear होगी बात, the answer is yes, तो आज के लिए ने बेटा, हम यहीं पर अपनी class over करते हैं, ठीक है, I hope so, कि आपको reserve capital and capital reserve समझ म आया हो, ठीक है, आप चाहें तो इसको copy भी कर सकते हैं, ठीक है, video pause करकर copy भी कर सकते हैं, I think so, बेटा, जब मैंने share capital का classification किया हो, तो वो भी आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया हो, ठीक है, इसको copy कर देना, next में मैंने बताया कि जब company say issue करती है, तो जनता कैसे subscribe करती है, तो under subscribe कर सकती है, fully subscribe कर सकती है, over subscribe कर सकती है, तो यह मैंने आपको explain कर अच्छे से, ठीक है, फिर मैंने आपको balance sheet बताई की balance sheet आपको share capital की context की किस तरीके से बनानी है, और किस तरीके से share capital का notes to account बनाने, वो भी मैंने आपको बहुत अच्छे से बताया, तो आप इसको कॉपी कर सकते हैं ठीक है तो यह बैलेंस हीट है आपकी और यह है आपका नोट्स टू ठीक है तो आज के लिए ना बेटा मैं अपना लेक्चर यहीं पर ओवर करता हूं ठीक है मेरे बिच्चे और अगर आपके कोई कि डाउट्स होंगे तो आप विडियो के अप्लोडेट होते साथ ही कमेंट सेक्षिन पर इपने डाउट कूछ सकते हो इस फास्ट इस फास्ट पॉसिवल विटा मैं आपके डाउट्स के ना रिप्लाई करने की पूरी-पूरी कोशिश करोंगा और हो सकते तो विडियो को पैसा मेरे पास आता है ठीक है money is not a problem for me but आपकी खुशी मेरे लिए सबसे ज़्यादा बोलते हैं कि important है वो मेरे लिए सबसे ज़्यादा माहिने रखता है ठीक है तो इसलिए मेरे बच्चे मैं आपको मिलता हूँ अपने next lecture में ठीक है खुब अच्छे से पढ़ें और work hard करे ठीक है टाटा बाबाबाय से भनारा